बेसिक जैपनीज लेंगवेज जिसमें आपको सबसे पहले ये सीखना होता है कि वोकेबलरी यानि की मोजीगोई, दोकाई यानि की अंसीन पैसेज और फाइनली ग्रामर जो की आपको fundamental blocks देती है, आपको advanced Japanese सीखने के लिए बहुत बहुत जरूरी होता है तो आएए इस वीडियो के थुरू हम सीखेंगे कि basic Japanese language में हम vocabulary को, grammar को और comprehension passage को एक ही बार में पढ़के किस तरह से हम JLPT हो, चाहे वो interview questions हो, एक ही बार में हम किस तरह से उसको solve कर सकते हैं और साथ के साथ हम ये भी discuss करेंगे कि उसको fast सीखने का तरीका क्या होता है, गलत तरीके क्या होते हैं और सही तरीका क्या होता है यादगरने का Welcome to New Hongo Max, मेरा नाम है रहवी, चली शुरू करते हैं चली तो हमेशा की तरह, जैसे कि हमने पहले भी वीडियो में देखा है कि हम vocabulary को दोकाई के through, यानि की unseen passage के through अगर सीखे तो बहुती effective, बहुती speed से और बहुती fast इसको आप सीख सकते हैं तो शुरू करते हैं इससे, पहले मैं बलकि आपको यह कहूँगा कि आप अपने आप इस वीडियो को यहीं पर pause करके इसको पढ़के, अपने आप solve करके, इस question का एक answer निकालने की कुशिश करें और उसके बाद इसका solution देखें, तो यहीं पर वीडियो को pause करिए चलिए, तो I hope आपने यह answer निकाला होगा, और अब हम इस answer को देखते हैं, जो की है first का third और second question का second, और कैसे है, बहुती simple, बहुती easy, दो काई है, बहुती easy passage है चलिए इसको देखते हैं, किनो हुआ, तो मदाचीतो, फुतारीदे, एगानी, की माश्ता तो जिन्होंने N5 का आदे से थोड़ा सा जादा पार्ट पढ़ा हुआ है, जिसमें verbs और यह simple vocabulary आई हुई है उनको यह बड़ी easily समझा गया होगा, कि कल मैं अपने friends के साथ, या अपने friend के साथ अब देखे, friends और friend में यही फर्क है कि हम हमेशा कहते हैं कि Japanese बड़ी मुश्किल है, इसमें plural का नहीं पता चलता लेकिन आगे जब clearly लिखा हुआ है, फुतारीदे, एगानी की माश्ता, तो फुतारीदे का मतलब हो गया हम दोनो तो यहां पर पता चल गया कि मेरा एक ही friend था, तो किनो वा तोमदाची तो फुतारीदे, एगानी की माश्ता का मतलब है, कल मैं अपने friend के साथ मूवी देखने क्या था, एगावा नी जिकान गुराई दे ओवारी माश्ता, जिनोंने ये basic vocabulary पढ़ी हुई है, जिकान गुराई, तो उनको ये easily पता चल गया है, नहीं भी है तो आप इस तरीके से, जैसे इस दोक्काई में मीनिक्स दियो हैं, तो उस तरीके से आप सीख सकते हैं, एगावा नी जिकान गुराई दे ओवारी माश्ता, यानि कि दो घंटे में movie खत्म हो गई, हिरुगहान नो जिकान नी, तो हिरुगहान का मतलब होता है, लंच और जिकान अगेन टाइम, तो लंच के टाइम पर नो दे, नो दे मतलब that's why, शोकुदो नी हाइते, शोकुदो मतलब cafeteria या फिन canteen या कोई food hub कह सकते हैं, नी हाइते, हाईरी मास का मतलब होता है, enter करना, गोहान ओ तावे माश्ता, हमने खाना खाया, सोरेकारा देपातो दे काई मोनो, काई मोनो ओशी माश्ता, देपातो का मत सोचे, जैसे में इंडिया में बड़े से मौल में जाते हैं, तो वही होता है, departmental store, जपैन में, उसे मिलता जुलता होता है, तो इसलिए मैंने हापे मौल लेखा है, काई मोनो शी माश्ता मतलब हमने शॉप्टिंग करी, स्कोशी सकारिता, थोड़ा थग गया, तो यहापे खलकी सी negative बात आई, कि मैं थोड़ा थगया, केरदो आया है, तो यानि कि आगे कुछ अच्छा आएगा, तो इसमें हमें second option में देखना है, कि वारूई तो bad होता है, तानोशी अच्छा होता है, किताना ही dirty, यानि कि वहीं खराब हो गया, मुजगाशी भी खराब है, तो ब बड़ा ही enjoyable एक दिन था, चले तो इसी तरह से, इसको देखिए दोकाई, मैंने पहले भी वीडियो में का है, कि एक बड़ आगर आपने solve कर ली तो इसका मतलब ये खतम हो गई है, जी नहीं, ये शुरू ही है, शुरू का मतलब क्या है, इसको दो बार, तीन बार, चार बार करना है, क्यों, क्योंकि जितनी भी vocabulary आई है, इसको हमें हिंदी की तरह याद हो जाए, बिल्कुल सुनते ही हमें click हो जाए, इसलिए आपको कम से कम चार बार इस दोकाई को solve करना होता है, किसी भी दोकाई को solve करना होता है, तो चली अब अगला section है grammar, इसके भी through, हम grammar भी सिक और साथ-साथ जो words आएंगे, उनको मोजी कोई कितरा revise करेंगे, यानि कि उनको भी याद करेंगे, तो चली पहला pattern है, ते इतादा के मासें का, ये मैंने भी पहले भी वीडियो में सिखाया हुआ है, कि ते के साथ इतादा के मास लगता है, तो ये favor के तौर पे, यानि कि य सामने वाले ने मेरे उपर करी है, और देखिए, अगर favor नहीं भी आपको समझाता है, याद नहीं रहता कि favor है, इसमें favor का है, जैसे उसने मेरे लिए मेरा homework चेक करा, मेरे teacher ने मेरा homework चेक करा, अगर इसमें favor का आपको याद नहीं भी हो रहा, तो छोड़ दिजिए, सिरफ इतने से याद, ये favor इसलिए बोला जाता है, ये याद रखवाने के लिए, कि ये वर्ब सामने वाले ने मेरे लिए करी है, मैंने ये वर्ब नहीं करी है, तो ते form के साथ इतादा के मास आया, तो इसका मतलब है कि सामने वाले ने वर्ब मेरे लिए की है, तो पहला इसका ए Oshiru का मतलब सिכाना होता है तो यहां पर रहें बताना कि Kaun Sa Cусовica लाएगा कहां से खरीदू या थोड़ी सी मेरी हल्प करो Fenा सकारीद करो तो बोना ख्रीदना है क्या आप मुझे थो डाइट नहीं करेंगे Charculation जापमीज लैंगुज में मैंने रिपोर्ट लिखी है यह थोड़ा सा वर्ड्स हिल गए है इसको ध्यान से सुनिए यह लिखा है रिपोर्ट लिखी है चेकुष तदा के मासेंका का मतलब है क्या आप मेरे लिए चेक नहीं कर देंगे तो यहां पर भी एक हलका सा फेवर का से यह भी सेंस आगया कि यह वर्ब आप मेरे लिए करेंगे तो पूछने का एक सेंस होता है चेकुष तई तदा के मासेंका क्या आप यह काम मेरे लिए करेंगे यानि कि एक तरह से परमीशन लेने का या फिर एक फिवर मांगने का एक तरीका होता है तो तई तदा के मास के ब शिते इतादाखे मासका का वही मतलब है जो मैंने भी आपको बताया है कि क्या आप ये काम मेरे लिए करेंगे यानि कि जो इंट्रोड्यूस कराने का जो काम है यानि कि कि किसी लेडी से मिलवाने का जो ये काम है ये आप मेरे लिए करेंगे अब आपके दिमाग में question आ रहोगे इतादा के मासेंग का और इतादा के मास का में फर्क क्या है देखिए दोनों में कोई फर्क नहीं है जैसे हम हिंदी में बोलते हैं कि क्या आप ये काम मेरे लिए करेंगे क्या आप ये काम मेरे लिए नहीं करेंगे दोनों ही cases में हम उससे request कर रहे हैं कि आप यह मेरे ले काम करो तिस तरह ऐसे आप इसको रखके चल सकते हैं last example दिखते हैं सुगू की मास नो दे चोत्तो मात्ते इतादा की मास का तो यह आपको समझे आगे होगा सुगू की मास मैं बहुत जल्द आ रहा हूँ या दो मिनट जैसे हम हिंदी में कहते हैं एक मिनट में आ रहा हूँ दो मिनट में आ रहा हूँ तो सुगू कहते हैं उसको चोत्तो मात्ते यहां तक तो बिल्कुल clear होगा आपको बिल्कुल starting में ही यह expression सिखा दिया जाता है चोत्तो माते या चोत्तो माते कुदा साई कि थोड़ा सा वेट करिए अब ते फॉर्म को हमने इसको ते इतादा के मास लगा दिये इसका मतलब कि यह एक honorific बहुती एक polite sentence बन गया है इसका मतलब है कि क्या आप मेरे लिए थोड़ा सा वेट करेंगे बात वही है कि प्लीज वेट लेकिन अपने senior को कह रहे या फिर किसी अपने boss को कह रहे या अपने teacher को कह रहे या आपने बहुती बड़े किसी aged व्यक्ति को कह रहे जिसको बहुत respectful language से बात करना चाता है वो तो माते कोता साई की जगा बन गया माते इतादा के मास का यानि कि वो order न इधर है एक तरह से permission request कर रहा है कि प्लीज आप मेरे लिए वेट करेंगे क्या चलिए अब next grammar देखते है तारा इदिसका तो पहले इसको अलग कर देते हैं तारा अलग कर देते हैं और इदिसका अलग कर देते हैं इदिसका का मतलब होता है जैसे हमने सीखा हुआ है इदिसका होता है good और इदिसका होता है question के लिए तो सही रहेगा और तारा का मतलब होता है if या when या अगर अगर ये हो तो अच्छा रहेगा या अगर ये करें तो सही रहेगा तो अगर अलग से आप कोई भी वर्व है उसको ताफॉर्म में बदले और उसके बाद रा लगा दीजिए तो तारा हो जाता रहे ताफॉर्म में कैसे बदलते हैं ते का ता करना है, बस, simple सरूल है, तो कई सारी verbs को, कि आपको ते फॉर्म अगर याद है, जो कि I think 12, 13, 14 चप्टर के असपास होती है, अगर वो याद है, तो आप उसको बड़े अराम से ता फॉर्म में बदल के आगे रा लगा सकते हैं, तो बन जाएगा तारा, इसका मतलब होता है, जैसे मैं एक्जामपल देता हूँ आपको, ताबे तारा, इत तारा, मितारा, हनाशी तारा, तो ते फॉर्म को ता में बदलना है, बस, ते को ता में बदलना है, तो हमारा बन गया तारा इदिसका, तो ताबे तारा इदिसका क्या मैं खालनूं तो सही रहेगा तो इस तरह से आप खुद भी प्रेक्टिस करिए चलिए देखते हैं पहला एक्जामबल जो है देन शानीनोते ओसाकाए इकी ताइन दिसका तो यहां तक तो सब को I think clear होगा देन शानीनोते मतलब ट्रें में चड़के ओसाकाई है ओसाकाजागा का नाम है IKITA INDITH gaa मैं जाना चाहता हूं अभी जैसे हमने काईता इन दिसगा सीख्थान वैसा ही है IKITA INDITH gaa मैं जाना चाहता हूं IIshita रहे दिसका यानि क्या करूं तो सही रहेगा यानि कि वो कह रहे हैं मुझे प्लीज गाइड करिए कि मैं क्या करूँ यानि कि मैं कांसी ट्रेन में चड़ूँ कहां से ट्रेन में चड़ूँ और किस तरीके से जाऊं तो यह दो शितारा यानि कि क्या करना सही रहेगा शिमास का शितारा बन गया है शिमास की टेफ़ों होत यानि कि खरीदना और कत्ते को बन गया कत्ता और कत्ता से बन गया कत्तारा तो अगर इसको अलग से सीखें तो कत्तारा इदिस्का का मतलब है खरीदना सही रहेगा और उससे पहले लिखा है पासो कौन और दो को दे यानि कि PC को कहां से खरीदना सही रहेगा चले, finally last sentence ये थोड़ा सा उश्के ले धन्स देखे, कोमा का यी ओकानेगा आरीमासेन, कोमा का यी का अलग से मतलब आपको याद रखने पड़ेगा, इसका मतलब होता है, change या खुले पैसे, ओकानेगा आरीमासेन, याद करिए जैसे कि तरह है यह वे देखे देंशा ओसाका पासोकोन उकाने यह सब भी आपने अलग जैपनीज को सीखते हुए आगे जाना है और इनी इनी सीरी Line इनी तरीकों को आप अगर N4, N3, N2, N1 एडवांस जैपनीज तक भी अपलाई करेंगे तो ही आपकी फास्टेस्ट ग्रोथ होगी जैपनीज लेंगवेज में और आप जॉब्स के लिए भी एकदम रेडी हो जाएंगे. Thank you so much.